अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आयशा फिरदौस एक बार फिर Teachers' World के जानिब से आप तमाम के सामने हाजिर हूँ। आज का वीडियो कोई टीचिंग स्ट्रैटेजी और मेथड या अप्रोच के बारे में नहीं है। आज का वीडियो बस humanity के नाम पर है। आप समझ गए होंगे कि मेरा, मैं क्या बोलना चाह रही हूँ और ये मैसेज सिर्फ टीचर्स या स्कूल्स चलाने वालों के लिए नहीं है, सभी के लिए है, सभी के लिए है। जी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आप कोई चीज बुरा, आप कोई बुराई होते देखो तो उसको जो है अपने जबान से रोको, जबान से नहीं रोक सके हाथ से रोको, हाथ से नहीं रोक सके तो एटलीस्ट जो है अपने दिल में उसको बुरा मानो। तो ये आखिरी दर्जा है ईमान का। तो ये चीज हम सुनते हुए आए हैं और हम देख रहे हैं कि आ, क्या हो रहा है फ़लस्तीन में, वहां पे क्या हाल है। हमारे घरों में किसी का इंतकाल हो जाए तो हम सब इतने बेबस हो जाते हैं, हम हम हमको ऐसे लगता है कि कोई चीज आगे रोशनी की उम्मीद की जो है नजर नहीं आती। जस्ट इमेजिन द कंडीशन जहाँ पे पूरे घर वाले जो है, छोटे छोटे बच्चे, पूरे खानदान का जो है नामो निशान जो है मिटते हुए हम देख रहे हैं, मास फ्यूनरल्स हो रहे हैं। और हम अगर उस चीज को गलत भी नहीं समझेंगे दिल में और हमारे तरफ से हम कुछ भी नहीं कर सक, सक नहीं कर सक रहे, तो ये बहुत बड़ी बड़ी जो है आजमाइश है, बेबसी है, कमजोर कमजोर लम्हा है हमारे साथ। इस वक्त में हमें जो है सारे फिक्रों को, अपने जो आपसी सेल्फिश नीड्स और अपने फैंटेसीज को छोड़कर हमें एक जो है एकजुट होकर दुआएं करना है। सब मिलके दुआएं दुआएं करिए और जो है आपके स्कूल्स में भी बच्चों के साथ लेके असेंबली में सब लोग जो है Peace के लिए, what it's not, it's about humanity and peace for now, the restoration of peace is much needed. ठीक है, तो इसके लिए हम दुआएं करेंगे, हमारे असेंबलीज में दुआ करेंगे, हम छोटे छोटे डिस्कशंस रखेंगे जहां पे बच्चों को जो है सही इंफॉर्मेशन मिले, किसी भी चीज की सही उनको अवेयरनेस तो हो, वरना तो ये लोग जो है they are misguided, specially our youth is misguided, they are lost in the fantasies and you know of social media and बहुत ज्यादा इतने ज्यादा फेक चीजों में अपने आप को, अपने फ्यूचर को इमेजिन करके जो है बच्चे तबाह हो रहे हैं। तो बच्चों को राइट डायरेक्शन देंगे, हम उनको सही सही बताएंगे, अवेयरनेस देंगे, साथ ही साथ उनको ऐसी क्रिटिकल थिंकिंग करने वाले बनाएंगे जिसके वजह से वो प्रॉब्लम सॉल्वर्स बने आगे चल के। उनको जो है क्रिटिकल थिंकिंग की एक स्ट्रैटेजी है मीडिया बायस, स्कैवेंजर हंट, इसके वजह से जो न्यूज़ सही है या गलत है बच्चे जो है समझ समझते हैं। वो एक कंप्लीट थॉट प्रोसेस है जिसके ऊपर मैं आगे चल के वीडियो बनाऊंगी। फिलहाल जो हर चीज दिखाई दे रही है या फिर जो है जो वीडियोस यूजुअली वायरल हो जाते हैं वो कई बार फेक भी हो सकता है, ठीक है। तो रियलिटी में बहुत मुश्किल हालात से गुजर रहा है फ़लस्तीन undoubtedly. At the same time it's time we give true and khalis knowledge awareness to our children and uh, trigger trigger the empathy in hearts, trigger the empathy in their hearts and make them you know concerned thinkers, conscious thinkers बनाने की जरूरत है ताकि जो है we all can raise for a common cause that is peace, that is peace. देखिए मैं छोटी सी यूट्यूबर हूँ, उतनी ज्यादा इन्फ्लुएंशियल नहीं हूँ या उतना ज्यादा मेरे बहुत ही ज्यादा वायरल वीडियोस नहीं होते हैं क्योंकि मैं बहुत ही कम एजुकेशनल वीडियोस बनाती हूँ। तो मुझे लगा कि हम हमारे लेवल पे जितना हो सके ये पैगाम पहुंचा सके पीस का, अमन का, चाहे आप छोटे से आप स्कूल में पढ़ाते हो या आप पढ़ रहे हो या फिर आप कॉलेज में हो या फिर आपके खुद का स्कूल हो या फिर आप इन्फ्लुएंशियल पर्सन हो, तो at whichever level you are, it is the time you give little bit of your contribution towards the world peace cause. If you don't do this, then we are like, you know, like a dead wood. Okay, हमारे पास कोई जज्बात नहीं है, हम उसके मानिंद हो जाएंगे। आपके तरफ से, हमारे तरफ से सबसे छोटा सा बिल्कुल हम जो एफर्ट लगा सकते हैं, it's like praying for them, arranging some, you know, mass prayers for them and, uh, you know, uh, and uh, creating awareness among the youth and spreading the right knowledge, which is haq on everyone. Jazakallahu khair. Thanks for watching.